So the question we have is find the area of the triangle formed by the points P that is minus one point five comma three, Q है जो वो है six comma minus two and R जो है वो minus three comma four. So हम दोबारा एरिया के लिए अगर हमें एरिया कैलकुलेट करना है कोऑर्डिनेट्स के अकॉर्डिंग तो हम फॉर्मूला लिख लेते हैं, वो हमारे पास है area of triangle equal half multiplied by, यहाँ पर हम लिखेंगे x one multiplied by y minus y plus x two multiplied by y minus y next plus x three multiplied by y minus y. अब हम वन टू थ्री जैसे हम पहले से पुट करते आ रहे हैं, लाइक यहाँ पर वन आ चुका है तो ये टू थ्री, तो टू के बाद आता है थ्री एंड हमारे पास तीन ही पॉइंट है तो थ्री के बाद वापस आ जाएगा वन, थ्री के बाद वापस आ जाएगा वन एंड टू। सो इस टाइप से ये हमारे कोऑर्डिनेट्स का फॉर्मूला हो जाएगा। तो अब हम डायरेक्ट इस फॉर्मूले में ये जो वैल्यूज़ हैं इन्हें पुट कर देंगे तो हमारा एरिया यहाँ से कैलकुलेट हो जाएगा। सो एक बार कैलकुलेशन कर लेते हैं, देखें कि ये कैलकुलेशन किस टाइप से होगी। लाइक सो एक इंटरेस्टिंग चीज़ हम यहाँ से ये नोट कर सकते हैं, जो ये जो ट्रायंगल फॉर्म हो रहा है इसका जो एरिया है वो आ रहा है ज़ीरो। अब इस जो ये एरिया आ रहा है जो यहाँ पर ज़ीरो आ रहा है, इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि जो ये तीनों पॉइंट्स हैं that is P Q R, ये तीनों पॉइंट्स एक स्ट्रेट लाइन में हैं, जिन्हें हम कोलीनियर भी कहते हैं। कोलीनियर पॉइंट्स हैं ये तीनों, और इसी वजह से ये तीनों एक ट्रायंगल फॉर्म नहीं कर रहे होंगे, तभी इस इन तीनों पॉइंट्स का जो एरिया आ रहा है वो हमारे पास ज़ीरो आ रहा है। सो एक इंपॉर्टेंट चीज़ हम यहाँ से ये नोट कर सकते हैं कि अगर हमारे पास कोई भी तीन पॉइंट्स है और उन तीन पॉइंट्स के अकॉर्डिंग हम एरिया उनका कैलकुलेट करते हैं तो वहाँ पर अगर एरिया ज़ीरो आ जाता है तो यानी कि वो जो तीनों पॉइंट्स हैं वो एक स्ट्रेट लाइन में है।